सो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत हमारी RG technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, अगर आपका भी कोई यूट्यूब चैनल है तो प्लीज़ यार इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं, अगर आपका चैनल डिलीट हो जाता है, फिर हैक हो जाता है, तो उसको रिकवर करने के लिए हमें जो है अपने चैनल का जो यूआरएल होता है उसको देना होता है, यूट्यूब वालों को, यूट्यूब टीम जो है उनको देना होता है जो चैनल आईडी होता है। तो यहाँ पर क-, जो कई लोग हैं वो अपना जो यूआरएल है उसको कस्टम कर लेते हैं, यानी कि जो लिंक होता है, जो चैनल आईडी होता है उसके पीछे का जो पार्ट होता है, लिंक के पीछे का पार्ट, वहाँ पर अपने चैनल का नाम लिख देते हैं, यानी कि उसको Custom URL बना लेते हैं। तो इसकी सबसे बड़ी एक दिक्कत आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ, जो कि मैंने अभी फेस की है अभी अभी, और इसीलिए मैं इसका ये वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि ये मुझे वीडियो लगा जरूरी कि ये वीडियो जो ज़रूरी है, इस पर मुझे वीडियो बनाना चाहिए इस टॉपिक पर। तो यहाँ पर मेरे को प्रॉब्लम क्या आई है वो भी समझिए। मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ बताने वाला हूँ ए टू जेड। तो आप अगर मेरे चैनल के रेगुलर व्यूअर हो तो आपको पता होगा, इसके पहले मैंने एक चैनल रिकवर किया था, जो कि मुंबई से एक मैम थी, उनका चैनल मैंने रिकवर किया था। तो उसके बाद अभी जो है कि उसी वीडियो को देख करके एक और मैम है यूपी से, उन्होंने मुझे कांटेक्ट किया और उनके चैनल पर भी मैं काम कर रहा हूँ उनके चैनल को रिकवर करने के लिए। तो उनसे मैंने सारी डिटेल ली है, उनके चैनल का यूआरएल वगैरह जो भी था वो सब मैंने लिया है। बट उन्होंने एक गलती कर रखी थी, अपना जो चैनल है उसका Custom URL बना रखा था। तो अब क्या हुआ, जब वहाँ पर जो हैकिंग वाला जो फॉर्म होता है जो फिल किया जाता है, जब हमारा चैनल हैक हो जाता है तो वहाँ पर एक हाईजैकिंग वाला फॉर्म होता है, उसको हमें फिल करना होता है। तो उस फॉर्म को मैं फिल कर रहा था, तो ऐसे में जो चैनल आईडी होता है, तो मैंने इसके पहले जो बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं उनका मैंने वीडियो देखा हुआ था, मतलब पहले, पहले से ही, मतलब ये आज नहीं देखा मैंने, काफ़ी दिन हो गए पहले देखा था। तो वो लोग ये कहते थे कि जब हम अपने चैनल का Custom URL बनाते हैं तो उसके बाद जैसे मान लो चैनल हैक हो जाता है, हमारे पास लिंक नहीं होता है, तो हम अगर Custom URL बनाते हैं तो हमें पता होता है हमने चैनल का नाम डाला हुआ था, तो मतलब लास्ट में जो डालते हैं यूआरएल के, तो वो हम डाल करके उस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। बट ऐसा कुछ भी नहीं होता, ये मैंने खुद अभी रियलाइज़ किया, मैंने खुद ही अभी फेस किया, उसके बाद ही ये मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो अभी क्या हुआ, मैंने वो Custom URL जो था मैंने सेम वैसे ही किया, मतलब जो उनके पीछे का पार्ट होता है, जो चैनल आईडी होता है, वो मैंने वहाँ पर डाला फॉर्म के अंदर और सबमिट करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो वहाँ पर यूट्यूब उसको अलाउ नहीं कर रहा है। वो कह रहा है कि आप Custom URL नहीं डाल सकते हो, यहाँ पर Custom URL अलाउ नहीं है, यहाँ पर आपको जो ओरिजिनल जो चैनल का आईडी होता है वही डालना है। यानी कि जब आप चैनल क्रिएट करते हो उस समय जो यूआरएल होता है आपके चैनल का, उसमें ही जो है कि आपको पीछे की तरफ चैनल आईडी मिलता है, जो यूआरएल होता है उसी में, तो वो आपको डालना होता है। यूसी से स्टार्ट होता है चैनल आईडी, ठीक है, तो वो हमें डालना होता है, बट वो नहीं था। मैंने मैम से कांटेक्ट किया, उनसे मैंने पूछा शायद आपके पास पहले से कोई आपका लिंक पड़ा हो, जब आपने Custom URL किया था उसके पहले आपके पास आपके चैनल का कहीं और लिंक पड़ा हो तो आप दे दो। उन्होंने ट्राई किया, जहाँ पर भी उन्होंने शेयर किया था अपने चैनल को, चैनल का जो यूआरएल था वहाँ पर उन्होंने देखा, तो आप उन्होंने क्या है कि वही अपना जो Custom URL था वही शेयर किया हुआ था, क्योंकि जब चैनल क्रिएट किया था उसके बाद ही इन्होंने अपना जो है कि Custom URL बना लिया था। तब अब मेरे को सबसे बड़ी दिक्कत यही आ रही थी, मेरा ये form submit nahin ho raha था, हाईजैकिंग वाला जो होता है। तब मैंने क्या किया, यूट्यूब टीम से दोबारा बात किया, मैंने चैट में जाकर के, जो क्रोम से जाकर के हम करते हैं, Y T studio sorry क्रिएटर स्टूडियो से क्रोम में। तो वहाँ पर मैंने बात किया उनसे, लमसम मेरी एक घंटे तक बात चली थी, क्योंकि जब हम चैट करते हैं, आप लोगों को पता होगा अगर आप लोग क्रिएटर हो, अगर आप कभी भी चैट करते हो यूट्यूब टीम से क्रोम पर, तो वहाँ पर जो कि ये सीधा सीधा आंसर नहीं बताते। यहाँ पर जो कि काफ़ी सारी डिटेल लेते हैं, मतलब टाइम वेस्ट बहुत करते हैं। मेरा टाइम वेस्ट बहुत होता है, जब भी मैंने चैट किया है मेरा टाइम वेस्ट बहुत हुआ है। तो फिर क्या हुआ, उनसे मैंने बात की धीरे धीरे करके जो कि मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हुई। कैसे हुई वो भी आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। और यहाँ पर सबसे पहले आपको मैं बता दूं, अगर आप अपने चैनल का Custom URL करते हो तो प्लीज़ उससे पहले आप जो है अपने चैनल का लिंक कहीं आप सेफ जगह पर डाल दो, क्योंकि आगे आने वाले समय में कुछ पता नहीं कि कब आपका चैनल हैक हो जाए, कब डिलीट हो जाए, तो आपको रिकवर करने में उसकी ज़रूरत लगती है। तब आप समझिए कि मेरी जो प्रॉब्लम है ये कैसे सॉल्व हुई। तो इसको सॉल्व करने के लिए जब मैंने उनसे टीम से बात किया कि मतलब मेरे पास जो कि Custom URL है और इसके पहले का जो मेरा यूआरएल था चैनल का वो नहीं है, तो फिर उन्होंने कहा कि आप जो कि उन्होंने कुछ टिप्स मेरे को बताए कि आप चैनल अपने किसी दूसरे चैनल से सब्सक्राइब करो, उसका स्क्रीनशॉट वगैरह दो। मैंने जो भी उन्होंने कहा मतलब वो मैंने सारा कुछ किया। फिर मैं जो कि ऐप से चैनल को सब्सक्राइब करा था जो हैक हो चुका है मैम का, तो वहाँ पर क्या था, वीडियो वगैरह सारी उसने डिलीट कर दिया जिसने हैक किया है, चैनल लोगो वगैरह नाम वगैरह सब चेंज कर दिया है, ठीक है। तो फिर उनको जो मैंने स्क्रीनशॉट दिया कि मतलब ये मेरा चैनल है, इसको मैंने सब्सक्राइब कर लिया है, और उनको मैंने स्क्रीनशॉट दिया, तो उन्होंने कहा कि आप यूट्यूब ऐप में मत इसको सब्सक्राइब कीजिए, आप जो कि ब्राउज़र में आइए यहाँ पर कीजिए, क्योंकि मेरा क्रोम पे ऑलरेडी मतलब बात चली थी, इसलिए मैंने क्रोम पर चैनल को नहीं ओपन किया, वहाँ पर सब्सक्राइब नहीं किया, मैंने डायरेक्ट ऐप पे सब्सक्राइब करके उनको स्क्रीनशॉट भेजा। तो उन्होंने कहा कि आप ब्राउज़र में कीजिए। तो फिर मैंने न्यू टैब ओपन किया और वहाँ पर जाकर के क्रोम के अंदर ही चैनल को सब्सक्राइब किया, उसके बाद उसका स्क्रीनशॉट दिया मैंने। तो फिर क्या हुआ, जब स्क्रीनशॉट दिया तो वहाँ पर जो यूआरएल होता है, जो लिंक होता है क्रोम के अंदर, जब भी हम कोई भी वेबसाइट या कुछ भी सर्च करते हैं तो वहाँ पर ऊपर में यूआरएल मिलता है हमें। तो उन्होंने कहा कि आप ये यूआरएल जो है ये मुझे भेजिए, तो मैंने वो यूआरएल कॉपी किया और उनको भेजा, और उसी में जो है कि लास्ट में हमें चैनल आईडी मिल गया था। यानी जब हम Custom URL कर लेते हैं तो उसके बाद अगर मान लीजिए आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप इसी स्टेप को फॉलो कीजिएगा। इसलिए ये मैं वीडियो बना रहा था क्योंकि ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण थी, क्योंकि बहुत लोग हैं जो कि अपना चैनल का Custom URL कर लेते हैं। तो अगर आप Custom URL करते हो, जब form submit करते हो, अगर नहीं सबमिट हो रहा तो आपको जाना है क्रोम के अंदर, वहां पर जाने के बाद आपने किसी दूसरे चैनल से उसी चैनल को सब्सक्राइब करना है, फिर उसको ओपन करना है जाकर के क्रोम के अंदर, और वहां पर ओपन करिएगा यूट्यूब ऐप में जाकर के, मतलब यूट्यूब ऐप नहीं डेस्कटॉप में यूट्यूब को ओपन कीजिएगा क्रोम के अंदर, ठीक है। वहां पर जाने के बाद आप उसका यूआरएल कॉपी कीजिए और उसी में लास्ट में यूसी से स्टार्ट होता है चैनल आईडी, उसको आपको लेना है और वो फॉर्म में जाकर के सबमिट करना है, और आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। जब आप वहां पर डालोगे, वो फिल करोगे जाकर के अपना चैनल आईडी, तो आपका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। तो ये दिक्कत आई थी मेरे को, अभी ये जो मैं चैनल पर काम कर रहा हूँ और आगे आने वाले समय में जो भी मेरे साथ ऐसी दिक्कतें आएंगी उसके ऊपर मैं वीडियो डालने वाला हूँ, क्योंकि अभी मैं जो कि चैनल रिकवर के ऊपर काफ़ी काम कर रहा हूँ, क्योंकि अभी जितने भी मेरे पास मैसेजेस आते हैं कि मेरा चैनल हैक हो गया फिर डिलीट हो गया, उनको जो कि मैं रिकवर करने की कोशिश करता हूँ। तो अभी मैं इस चैनल पर काम कर रहा हूँ और जो भी मेरा एक्सपीरियंस रहेगा वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगा। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आने वाले समय में समय में मैं जो कि यूट्यूब के ही बारे में वीडियोस डालने वाला हूँ, यूट्यूब टिप्स वगैरह, अपना एक्सपीरियंस बताऊंगा आपको, और भी जो भी जानकारी है यूट्यूब के बारे में मेरे को वो सब आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। सो आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपको वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताना।